हेलो स्टूडेंट्स, आपका अपना चैनल लर्निंग पॉइंट ज्ञान केंद्र में स्वागत है। मैं vinod kumar क्लास 11 और 12 के स्टूडेंट के लिए क्लास 12 के सभी विषयों के ऑब्जेक्टिव लर्निंग पॉइंट ज्ञान केंद्र चैनल पर बारीकी से पढ़ा रहे हैं। आप इसे ध्यान से देखें और पढ़ें, निश्चित रूप से आपका एग्जाम में एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा। अगर आप मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब के बटन को टच कर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि हमारी सारी वीडियो आपको मिल सके। आपको यह बता देना चाहते हैं कि वीडियो के एंड स्क्रीन पर नेक्स्ट पार्ट का वीडियो मिलेगा, आप उसे भी टच कर पढ़ सकते हैं। हिस्ट्री इतिहास के मोस्ट वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो कि पार्ट वाइज है बता रहे हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है,
महाभारत की रचना किसने की? Option A Valmiki, option B Manu, option C Yajnavalkya, option D Vedvyas. इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी वेदव्यास। नेक्स्ट प्रश्न है, काला कानून किसे कहा गया? Option A Rowlatt Act, option B Ilbert Ilbert Bill, option C Wood Dispatch, option D Bengal प्रस्ताव। इस प्रश्न का सही उत्तर है option A Rowlatt Act. Students, आप देख रहे हैं कि आपकी सुविधा के लिए सारे प्रश्नों के उत्तर को रेड कलर से हाईलाइटेड कर दिए हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, सिंधु घाटी निवासियों को किस धातु का ज्ञान नहीं था? ऑप्शन ए सोना, ऑप्शन बी चांदी, ऑप्शन सी लोहा, ऑप्शन डी तांबा। इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन सी लोहा। लोहा सिंधु घाटी निवासियों को इस धातु का ज्ञान नहीं था। नेक्स्ट प्रश्न है, श्वेतांबर एवं दिगंबर का संबंध किस धर्म से है? Option A Hindu, option B बौद्ध, ऑप्शन सी शैव, ऑप्शन डी जैन। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी जैन। नेक्स्ट प्रश्न है, इब्न बतूता ने अपनी यात्रा का विवरण किस भाषा में लिखा था? ऑप्शन ए फारसी, ऑप्शन बी उर्दू, ऑप्शन सी अंग्रेजी, ऑप्शन डी अरबी। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी अरबी, अरबी भाषा में लिखा था। नेक्स्ट प्रश्न है, तलबंडी किसका जन्म स्थान था? Option A Kabir, option B Nanak, option C Raidas, option D Meera. इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी नानक। नेक्स्ट प्रश्न है, रूस में भारत विधा का जनक किसे कहा जाता था? Option A Nicholas Conti, option B G S Lebedev, option C A और बी दोनों, ऑप्शन डी कोई नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है option B G S Lebedev. तो स्टूडेंट्स, वीडियो के एंड स्क्रीन पर नेक्स्ट पार्ट का वीडियो है, आप उसे भी टच कर पढ़ सकते हैं।
नेक्स्ट प्रश्न है, हम्पी किस साम्राज्य से संबंधित है? Option A Maurya, option B Gupta, option C Bahmani, option D Vijayanagar. इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी विजयनगर। नेक्स्ट प्रश्न है, तंबाकू पर किस शासक ने प्रतिबंध लगाया? Option A Akbar, option B Babur, option C Jahangir, option D Shahjahan. इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन सी जहांगीर। नेक्स्ट प्रश्न है, दामिन ई कोह क्या था? ऑप्शन ए कोल क्षेत्र, ऑप्शन बी पहाड़िया क्षेत्र, ऑप्शन सी प्रतिबंधित क्षेत्र, ऑप्शन डी संथाल परगना। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी संथाल परगना। नेक्स्ट प्रश्न है, चौथी बौद्ध संगीत किस शासक के काल में हुआ था? Option A Ashoka, option B Ajatashatru, option C Kalashoka, option D Kanishka. इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी कनिष्क। नेक्स्ट प्रश्न है, वज्जी को सामाजिक ग्रंथों में कहा जाता है? ऑप्शन ए गणसंघ, ऑप्शन बी गणतंत्र, ऑप्शन सी राजतंत्र, ऑप्शन डी इनमें से सभी। इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन बी गणतंत्र। नेक्स्ट प्रश्न है, जनपद शब्द का शाब्दिक अर्थ है? ऑप्शन ए जहां लोग अपना घर बनाते हैं, ऑप्शन बी जहां लोग अपना मवेशी रखते हैं, ऑप्शन सी ए और बी दोनों, ऑप्शन डी कोई नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए जहां लोग अपना घर बनाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, पंच चिन्ह वाले सिक्के बने होते थे? ऑप्शन ए सोने के, ऑप्शन बी चांदी के, ऑप्शन सी तांबे के, ऑप्शन डी बी और सी दोनों, चांदी के और तांबे के। इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन डी बी और सी दोनों होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, काली बंगा स्थित है? ऑप्शन ए सिंध में, ऑप्शन बी पंजाब में, ऑप्शन सी राजस्थान में, ऑप्शन डी बंगाल में। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी राजस्थान में। तो स्टूडेंट्स, ये सारे क्वेश्चन एनसीईआरटी बुक और पिछले कई वर्षों के प्रश्नों को लेकर तैयार किया गया है, जो कि आने वाले एग्जाम के लिए मोस्ट वीवीआई है और निश्चित रूप से इससे प्रश्न पूछे जाएंगे। नेक्स्ट प्रश्न है, अशोक द्वारा प्रचारित बौद्ध धर्म कहाँ प्रचलित नहीं हुआ? ऑप्शन ए सीरिया में, ऑप्शन बी ब्रिटेन में, ऑप्शन सी श्रीलंका में, ऑप्शन डी जापान में। इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन बी ब्रिटेन होगा है। ब्रिटेन में अशोक द्वारा धर्म को प्रचारित नहीं किया गया बौद्ध धर्म का।
नेक्स्ट प्रश्न है, पाटलिपुत्र नगर की स्थापना की गई थी। ऑप्शन ए मुंडक द्वारा, ऑप्शन बी बिंबिसार द्वारा, ऑप्शन डी उदयभद्र द्वारा, ऑप्शन सी अजातशत्रु द्वारा। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी उदयभद्र द्वारा। नेक्स्ट प्रश्न है, अकबर का संरक्षक कौन था? Option A Faizi, option B Munim Khan, option C Abdul Rahim, option D Bairam Khan. इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी बैरम खां। नेक्स्ट प्रश्न है, तंबाकू का सेवन सर्वप्रथम किस मुगल सम्राट ने किया? Option A Jahangir, option B Shahjahan, option C Babur, option D Akbar. इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन डी अकबर। नेक्स्ट प्रश्न है, कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई। ऑप्शन ए 1885 में, ऑप्शन बी 1774 ईस्वी में, ऑप्शन सी 1771 ईस्वी में, ऑप्शन डी 1673 ईस्वी में। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी 1774 ईस्वी में। प्लीज इस वीडियो को अभी लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। नेक्स्ट प्रश्न है, स्वतंत्र भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? Option A Lord Curzon, option B Lord Mountbatten, option C C Rajagopalachari, option D कोई नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है option C C Rajagopalachari. Next प्रश्न है, लोथल स्थित है। ऑप्शन ए गुजरात में, ऑप्शन बी पश्चिम बंगाल में, ऑप्शन सी राजस्थान में, ऑप्शन डी पंजाब में। इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन ए गुजरात में। नेक्स्ट प्रश्न है, बिहार में चंपारण सत्याग्रह कब शुरू हुआ? ऑप्शन ए 1905 ईस्वी में, ऑप्शन बी 1912 ईस्वी में, ऑप्शन सी 1917 ईस्वी में, ऑप्शन डी 1925 ईस्वी में। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी 1917 ईस्वी में चंपारण सत्याग्रह बिहार में शुरू हुआ। नेक्स्ट प्रश्न है, अस्थायी बंदोबस्त कहाँ लागू किया गया? ऑप्शन ए बंगाल में, ऑप्शन बी पंजाब में, ऑप्शन सी मुंबई में, ऑप्शन डी कोई नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए बंगाल में। नेक्स्ट प्रश्न है, बिहार में अठारह के विद्रोह का प्रमुख नेता कौन था? Option A Pir Ali, option B Kunwar Singh, option D Dilip Singh, option D Bajirao. इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी कुंवर सिंह। कुंवर सिंह बिहार में अठारह सत्तावन विद्रोह के प्रमुख नेता थे।
नेक्स्ट प्रश्न है, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई? ऑप्शन ए सत्रह तेरह सौ चौहत्तर ईस्वी में, ऑप्शन बी तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में, ऑप्शन सी तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में, ऑप्शन डी तेरह सौ अड़तालीस ईस्वी में। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में। स्टूडेंट्स, अगर आप यूट्यूब देखते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबा लीजिए, क्योंकि हम इस चैनल पर क्लास सेवन टू ट्वेल्व के स्टूडेंट्स के लिए सभी सब्जेक्ट्स का वीडियो लेकर आते हैं। तो इस तरह से नेक्स्ट प्रश्न है, विजयनगर के शासकों ने अपने आप को कहा। Option A Rao, option B Raj, option C Samant, option D Rai. इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन डी राय। नेक्स्ट प्रश्न है, दीवान ए अशरफ का अर्थ है। ऑप्शन ए भूमि विभाग का अध्यक्ष, ऑप्शन बी वन विभाग का अध्यक्ष, ऑप्शन सी राजस्व विभाग का अध्यक्ष, ऑप्शन डी सेना विभाग का अध्यक्ष। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी राजस्व विभाग का अध्यक्ष। नेक्स्ट प्रश्न है, संथाल विद्रोह कब हुआ? ऑप्शन ए 1832 में, ऑप्शन बी 1841 में, ऑप्शन सी अठारह सौ इक्यावन में, ऑप्शन डी 1855 में। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी 1855 में। नेक्स्ट और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है इस पार्ट का, महालवाड़ी व्यवस्था किसके द्वारा लागू की गई? Option A Lord Dalhousie, option B Lord Wellesley, option C Lord Bentinck, Bentinck, option D Auckland. इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी लॉर्ड बेंटिंक।
आज के लिए बस इतना ही। आगे मैं इसी सीरीज का नेक्स्ट पार्ट लेकर आऊंगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।